सच, साहस, सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज का जो मुद्दा है वो मुद्दा नहीं बोलेंगे, वो मामला बोलेंगे, क्योंकि ये मुद्दा ऐसा है, ये और मामला ऐसा है जिसने झारखंड क्या, पूरा देश क्या, पूरे मानव समाज को झकझोरने का काम किया है। यूँ तो हमारे देश में हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, अपने देश की आधी आबादी को हर जगह स्थान देने की बात करते हैं, कन्या को लक्ष्मी मानते हैं, महिला को पूजते हैं, कन्या को पूजते हैं, और साथ ही साथ जो सम्मान की जो एक भावना है वो हमेशा से हमारे देश में परंपरागत चलती आ रही है, क्योंकि यहाँ पर महिला को वही सम्मान प्राप्त है जो हमारे ग्रंथों में हमारे पूर्वजों ने और हमारे इतिहास ने, हमारी सभ्यता ने हमको दिया है। संस्कृति, भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता हमेशा से पूरे विश्व में सिरमौर रही है। इसी संस्कृति, इसी सभ्यता का हम अपने आप में गर्व भी करते हैं। पर जब भी इस संस्कृति, इस सभ्यता पर कुछ ऐसे लोग हैं जो उस पर ऐसा ग्रहण लगा देते हैं जिसकी तुलना और जिसकी व्याख्या करना संभव भी नहीं है। आज जो मामला है वो मामला झारखंड के दुमका जिले का है, जहां पर एक लड़की, लड़की ही बोलेंगे, एक लड़की पर पेट्रोल डाल दिया गया और पेट्रोल डालने के चलते पाँच दिन के जिंदगी और मौत के संघर्ष के बाद वो लड़की की मौत हो जाती है। मौत का कारण वो आग के हवाले हो जाती है क्योंकि किसी उसने किसी और की आग को बुझाने से मना कर दिया था। वो लड़की जिसका कोई कसूर नहीं था, वो लड़की जिसका कोई एक अपराध नहीं था, अपराध केवल एक था कि महज वो एक लड़की थी और उस लड़की होने की, उस महिला होने की उसने कीमत चुकाई अपनी जान से। यहां पर जो मामला है वो संजीदा इसलिए है क्योंकि हम बात करते हैं बेटी बचाओ की, हम बात करते हैं बेटी पढ़ाओ की, हम बात करते हैं सम्मान की, हम बात करते हैं यहाँ पर रक्षण की। पर जब रक्षण की बात आती है और जब सम्मान की बात आती है तो कहीं ना कहीं हमारे देश में केवल और केवल कल्पना ही होती है।
क्योंकि हम देश की सबसे बड़े व्यवस्था की बात करते हैं, कानून। हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र की बात करते हैं, व्यवस्था, सम्मान और कानून का राज। पर कानून का राज अगर बेहतर होता तो इस तरह से झारखंड में क्राइम का रेट नहीं बढ़ता। अगर कानून का राज बेहतर होता, न्याय प्रक्रिया बेहतर होती, सबको न्याय समय से मिलता और कठोर न्याय मिलता और कठोर कानून अगर बने होते तो शाहरुख जैसे लोग पुलिस जीप में जाते समय अपनी कुटिल मुस्कान का मुजाहरा पेश नहीं करते नजर आते। ये जाहिर तौर पे बात है, जिस तरह से शाहरुख को जब गिरफ्तार किया गया, जिसने उस मासूम लड़की पर पेट्रोल डालकर उसको मौत के हवाले कर दिया, जब वो जाता है तो उसकी कुटिल मुस्कान बताती है कि उसको हमारे देश के न्याय और कानून पर पूरा भरोसा है। यानी उसको पता है कि यहाँ पर तारीखें ही तारीखें मिलती हैं और लगातार यहाँ पर चीज़ें चलती चली जाती हैं। फैसला होते होते या फिर पीड़ित परिवार अपनी आस तोड़ देता है या फिर जो सामने वाला होता है वो कानून की तमाम पेचीदगियों से बचता हुआ बरी तक हो जाता है। और केवल यहाँ झारखंड की बात नहीं करेंगे, यहाँ पर तमाम ऐसे केस हैं जिन पर लेकर हमारे देश में आक्रोश होता है, आम आदमी का खून उबलता है, पर वो प्रक्रिया चलते चलते दसियों साल गुजर जाते हैं। जैसे कि हमने अपने देश में पुराना कांड यानी निर्भया कांड में देखा था, किस तरह पर वहां पर प्रक्रिया चलती रही और आखिरी में जाके वहां पर हालांकि न्याय हुआ, पर न्याय कितनी देर बाद हुआ ये सभी लोगों को पता है। न्याय कितने समय बाद हुआ सबको पता है। और हमारी प्रक्रिया ऐसी, हमारी व्यवस्था ऐसी कि जघन्य अपराध करने वाले लोग एक प्रक्रिया के चलते राष्ट्रपति तक अपनी माफी की अर्जी भी भेज देते हैं। क्या वो लोग राष्ट्रपति के माफी के अर्जी के लायक हैं? क्या वो लोग ये सोचते हैं कि इतने जघन्य अपराध को करने के बाद भी उनको देश का प्रथम नागरिक यानी हमारे देश का राष्ट्रपति कभी माफी देगा? जघन्य अपराध का केवल केवल एक ही दंड है और वो दंड है मृत्यु दंड। हालांकि निर्भया केस में मृत्यु दंड दिया गया, पर वो मृत्यु दंड भी काफी समय बाद, जिसमें एक जो आरोपित है उसकी मौत तो जेल में ही हो गई थी। पर यहां पर जिस तरह से अंकिता सिंह था जो दुमका की रहने वाली थी, उसने कहा, ये जो उसने अपनी मौत के पहले एक स्टेटमेंट दिया वो बहुत ही समझने वाला है। वो स्टेटमेंट कि मैं जैसी मैं मर रही हूं वैसी ही मौत उसको दी जाए। ये दर्द था उस लड़की का जिसका कोई कसूर नहीं था, ये दर्द था उस औरत का जिसका कोई कसूर नहीं था, ये दर्द उन सभी का है जिनकी मृत्यु एसिड अटैक, पेट्रोल अटैक या किसी अन्य कारण से केवल इसलिए हो, हो जाती है क्योंकि उन्होंने कभी भी ऐसे लोगों के साथ अपना सिर नहीं झुकाया।
मामला केवल एक, यानी एक तरफा प्यार। एक तरफा प्यार में किस तरह से देश में लगातार मामले आ रहे हैं, ये जग जाहिर है, किसी को, किसी को अलग नहीं है। और ये मामले बताते हैं कि हमारे देश का जो कानून का भय वो इन अपराधियों को रह नहीं गया है। कि जैसी कुटिल मुस्कान शाहरुख हंसते हुए पुलिस जीप में बैठ रहा था, इस बात स्पष्ट करती है कि वो जानता है कि न्याय संहिता हमको न्याय देते देते, हमको हमारे खिलाफ सजा देते देते जाने कितना समय लगाएगी, क्योंकि जघन्य अपराध का एक ही दंड है, वो है जैसी अगर मृत्यु हुई है तो निश्चित रूप से उसको मृत्यु दंड ही मिलना चाहिए। पर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तमाम बड़े मुद्दों पर उबलने वाले हमारे देश के नेता, तमाम धार्मिक मुद्दों पर उबलने वाले हमारे देश के लोग और तमाम राजनीतिक घटनाक्रमों में बोलने वाले हमारे देश के लोग अंकिता की हत्या पर अभी तक शांत बैठे हुए हैं। अब ना कोई पुरस्कार वापसी हो रही है और ना किसी को दर्द हो रहा है, ना किसी को तकलीफ हो रही है, क्योंकि यहां पर राजनीति का मुद्दा नहीं है। अगर ये मुद्दा किसी अन्य संप्रदाय विशेष से होता, अगर ये मुद्दा किसी धर्म विशेष से होता, अगर ये मुद्दा किसी राजनीतिक विशेष से होता, तो निश्चित रूप से इस पर तगड़ी राजनीति हो रही होती। वो हमेशा से होती आई है और इसके प्रत्यक्ष उदाहरण गवाह हम ही नहीं है, इसके प्रत्यक्ष प्रमाण आप लोग भी हैं, क्योंकि आप लोग भी ये लगातार देखते रहते हैं। मैं इस कार्यक्रम में किसी सरकार को टारगेट नहीं कर रहा हूं और ना इस कार्यक्रम में किसी सरकार के ऊपर आरोप लगा रहा हूं, पर मेरा मानना यह है कि अगर किसी राज्य में इस तरह का घटनाक्रम होता है, उसके पीछे सरकार की न्याय व्यवस्था, उसके पीछे सरकार का कानून का राज, उसकी व्यवस्था हमारे देश की सर्वोच्च न्याय व्यवस्था कहीं ना कहीं जिम्मेदार जरूर होती है। हम यहाँ किसी कानून पर, हम यहाँ किसी व्यवस्था पर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा रहे हैं। मेरा मानना केवल यह है कि अगर हम बेहतर कठोर कानून बनाएंगे तो इस तरह के जो अपराध हैं निश्चित रूप से उनमें कुछ कमी हो जरूर होगी। यहां बात अंकिता की नहीं है, यहां ना जाने कितनी अंकिता काल के ग्रास में समा गई, क्योंकि उनके साथ वही हुआ जो आज अंकिता के साथ हुआ था, एक तरफा प्यार के चलते, या फिर उनकी एसिड अटैक किया गया, या उनको पेट्रोल डाल के जला दिया गया, या उनकी लाश कहीं ना कहीं जंगल में पाई गई, या कहीं उनकी लाश कहीं और पाई गई। यो ये सिलसिला हमारे देश में लगातार चलता चला आ रहा है। कहीं पर विवेचना हो जाती है, कहीं मुद्दा गर्मा जाता है, तो कहीं पता ही नहीं, पता ही नहीं चल पाता है कि उस महिला या उस लड़की की मृत्यु कैसे हुई। यह अपने आप में एक अच्छा प्रश्न है, क्योंकि क्योंकि कल ही एनसीआरबी की रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट में महिला संबंधी अपराधों में बढ़ोतरी ये बता रही थी। हालांकि कुछ राज्यों में अपराध कम हुए, पर अगर हम कुल अपराधों की बात करें उनमें बढ़ोतरी ये बता रही थी कि हम देश में आधी आबादी की सुरक्षा की बात करते हैं, हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, हम अपनी बेटियों के सम्मान की बात करते हैं, हम अपनी बेटियों की रक्षा की बात करते हैं, हम अपनी बेटियों को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, हम अपनी बेटियों को संसद में पूरा प्रतिनिधित्व देने की बात करते हैं, पर जब बेटी के खिलाफ कुछ इस तरह की घटनाएं होती हैं, उस तरह हम अगर मौक या मूर मौन धारण कर लेते हैं, निश्चित रूप से यहाँ पर हमारी कमी उजागर होती है।
और यहाँ पर देश के तमाम बड़े नेताओं की ये जिम्मेदारी है कि केवल ट्वीट करके और यहाँ पर जांच गठित करके केवल अपनी खानापूर्ति ना करें। यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि भविष्य में अंकिता जैसी घटनाएं ना हो, भविष्य में कोई मासूम लड़की को मौत का मुंह में ना जाना पड़े, तो आपको इस तरह के कठोर कानून व्यवस्था बनानी पड़ेगी कि ऐसे लोगों के खिलाफ ऐसी दंड की व्यवस्था की जाए कि आने वाले समय में कोई इस तरह का अपराध करने के पहले चार बार सोचे। और साफ साफ कहा गया है कि भय बिन दंड बिन के दंड के बिना कोई व्यवस्था आप लागू नहीं कर सकते। जब आप दंड कठोर देंगे, जब आप न्याय कठोर देंगे, जब आप प्रक्रिया कठोर बनाएंगे, तो इन जैसे अधिकारियों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी जो इन जैसे लोगों को बचाते भी हैं। जैसा कि इस कांड में एक जांच अधिकारी को हटा दिया गया क्योंकि लगा माना जा रहा था कि उन्होंने इसको बचाने का प्रयास किया था। और जब हम प्रक्रिया कठिन बनाएंगे, कठोर कानून बनाएंगे, तो शाहरुख जैसे लोग यहाँ पर हंसते नजर नहीं आएंगे। यहाँ पर मैं किसी व्यवस्था पर कोई तुलना या एक आकलन नहीं कर रहा हूं। मेरा इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल और केवल एक बात कहना चाहता हूं कि अंकिता की मौत को लेकर अगर हमारे देश में आक्रोश की स्थिति नहीं बनी तो निश्चित रूप से ये इस लड़की के साथ न्याय नहीं है। केवल जांच गठित कर देना, केवल उस अपराधी को पकड़ लेना, ये व्यवस्था नहीं है। मेरा मानना यह है कि जैसे हम निर्भया के लिए एकजुट हुए थे, जैसे हम और लोगों के लिए एकजुट हुए थे, जैसा खून हमारा निर्भया से लेकर और तमाम बड़ी ऐसी लड़कियों के साथ उनका अपराध घटा था, उनके साथ तब खून हमारा खून उस समय खोला था, वैसे ही खून हमारा आज भी खोलना चाहिए। हमें आज भी दर्द महसूस होना चाहिए। जो दर्द हमने 2012 में निर्भया के लिए महसूस किया था, वही दर्द हमारे अंकिता के लिए भी महसूस होना चाहिए, क्योंकि वो भी एक मासूम लड़की थी, उसकी कोई गलती नहीं थी, उसका कोई अपराध नहीं था। उसका अपराध एक ही था कि उसने अपने आप को किसी के हवाले नहीं किया, उसने किसी इंसान की बात नहीं मानी, और ये उसका सबसे बड़ा अपराध था। और जो समाज की नज़र में अपराध नहीं है, ये उसकी खुद की एक मनसा है, ये उसका खुद का मन है, ये खुद उसका विवेक है। और अगर आदमी अपने विवेक से, अपनी मनसा के अनुरूप या अपने मन से कोई काम नहीं करना चाहता, तो उसके लिए कोई कानून, कोई व्यवस्था उसको ऊपर प्रेशर नहीं डाल सकती, दबाव नहीं डाल सकती है। पर हाँ, जिस तरह से शाहरुख ने उसके ऊपर पेट्रोल जरूर डाला है, ये जरूर हमारे देश में होता रहता है और लगातार होता आया है। पर इन व्यवस्थाओं को, इस व्यवस्था को और इस सिस्टम को हमको बदलना होगा और बदलने की शुरुआत हमको ही करनी होगी।
क्योंकि यहाँ पर हम अंकिता की बात करते हैं, इंसाफ की बात करते हैं, यहाँ हम शाहरुख की बात करते हैं, यहाँ हम झारखंड पुलिस की बात करते हैं, यहाँ हम कानून की बात करते हैं, यहाँ हम न्याय की बात करते हैं, यहाँ प्रक्रिया की बात करते हैं, यहाँ दंड की बात करते हैं, पर यहाँ पर हम उस विचारधारा की बात नहीं करना चाहते जिस विचारधारा के चलते अगर हम चाहें तो इस तरह की चीज़ें खत्म हो सकती हैं। अगर हम चाहें तो ऐसी विचारधारा बनाई जा सके कि, कि लोग के विचार ऐसे ना हों, या ऐसे कानून बना सके कि कठोर कानून हो कि जिनके सोचने भर से ऐसे आरोपितों की रूह कांप जाए। या हम ऐसे लोगों को क्यों नहीं दंडित करते हैं जो आने वाले समय में समाज के लिए नजीर बने। जैसे कई देशों में होता है कि आदमी उन अपराधों करने पहले चार बार सोचता है कि अगर इस अपराध को हमने अंजाम दिया तो आने वाले समय में हमारे साथ ऐसा घटित होगा, और वो जब उस घटना को सोचता है या उसकी कल्पना करता है तो निश्चित रूप से उस अपराध को करने से पहले सोचता है और होता है कई बार अपराध नहीं भी करता है, क्योंकि जब डर होता है तो डर के बाद आदमी को लगता है कि हाँ हमारे साथ अगर ऐसा होगा तो वो डर के कारण कभी कभी उस अपराध से वो इतिश्री भी कर लेता है। यहाँ पर मैं अंकिता को इंसाफ के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर अंकिता को इंसाफ नहीं मिलेगा तो चीज़ें हमारे देश में और ख़राब होंगी। शाहरुख जैसे लोगों का जो विचार है वो और बढ़ेगा, उनका हिम्मत और बढ़ेगी। तो यहाँ पर जल्द से जल्द शाहरुख जैसे लोगों के साथ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। केवल जेल इनकी जगह नहीं है, इनकी जगह इस मानव जाति में, इनकी जगह इस समाज में, इनकी जगह इस देश में और इनकी जगह इस ब्रह्मांड में ही नहीं है, क्योंकि ये लोग मानव कहलाने के योग्य नहीं है जो अपनी निजी इच्छा के लिए किसी लड़की की इसकी जिंदगी को मौत के मुंह में ढकेल दें। ऐसी अभिलाषा और ऐसी मनसा और ऐसी इच्छा के लिए किसी की जिंदगी से साथ खेल जाना, ये मानव जाति का परिचायक नहीं है और मानव होने का परिचायक तो बिल्कुल नहीं। तो ऐसे लोगों के लिए ना हमारे राज्य में जगह है, ना हमारे देश में जगह है, ना हमारे समाज में जगह है और ना इस लोक में जगह है। ऐसे लोगों के लिए केवल एक व्यवस्था बनी है, वो बनी है मृत्युदंड। हालांकि वो कानून का काम है और कानून आने वाले समय में उसको क्या सजा देता है वो तो फिर वक्त बताएगा, पर एक बात तो साफ है, जब तक हम कानून को बेहतर नहीं करेंगे, जब तक हम उसूलों को बेहतर नहीं करेंगे, जब तक हम कठोर कानून बनाएंगे, तब तक ऐसे जाने कितनी अंकिता काल के गिरास में चली जाएंगी। और अगर हम चाहते हैं कि अंकिता जैसी लड़कियों को न्याय मिले, अंकिता को न्याय मिले और इस मानव जाति में इस स्त्री जो जाति है और ये जो महिला है हमारी, जो हमारे देश की आधी आबादी है, जो हमारे देश को आगे बढ़ाने का काम करती हैं, हमारे देश में के विकास में कदम से कदम मिलाकर चल रही हैं, उनके लिए हमको ऐसी व्यवस्था बनानी पड़ेगी कि आने वाले समय में ना कोई छेड़छाड़ हो, ना कोई बलात्कार हो और ना इस तरह की कोई घटनाएं हों। कहीं ना कहीं मेरा मानना यह है कि देश के कानून की व्यवस्था में कुछ ना कुछ ऐसा परिवर्तन, ऐसे कठोर कानून जरूर बनने चाहिए जिससे इस तरह की चीज़ें वो ठीक हो सके। क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जो व्यवस्थाएं हैं वो कहीं ना कहीं हमारे देश में व्यवस्थाओं को ख़राब करने वाले हम ही लोग हैं। जब हम अपनी समाज के अपने लोगों के लिए लड़ सकते हैं तो हमको दूसरों की बेटे, बहू बेटियों के लिए लड़ना होगा। हम देखते हैं घटनाएं हो जाती हैं, लोगों को निर्वस्त्र कर दिया जाता है, मारपीट कर दी जाती है और हम वही पुरुष बने वहाँ देखते रहते हैं, वीडियो बनाते रहते हैं, पर कोई प्रतिक्रिया नहीं करते हैं। यही ना करने वाली प्रतिक्रिया ही इन जैसे लोगों के हौसलों को बढ़ाती है और आगे जाकर इतनी बड़ी-बड़ी घटनाओं को ये लोग अंजाम दे देते हैं। तो कहीं ना कहीं जिम्मेदारी हमारी भी है। और पुरुष प्रधान समाज की हम बात करते हैं तो पुरुषों की जिम्मेदारी है कि कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ अगर गलत हो रहा है तो आपकी जिम्मेदारी है कि उस गलत को करने से आप रोकें, चाहे वो रोड पर हो रहा हो, चाहे सड़क पर हो रहा हो, चाहे घर में हो रहा हो, चाहे किसी परिवार में हो रहा हो, चाहे खिड़की के बाहर हो रहा हो और चाहे कहीं भी हो रहा हो, पर आपको मानव जाति के साथ न्याय करते हुए अपने पुरुष होने के पर, का परिचय देते हुए आपको उन घटनाओं को रोकना होगा। केवल वीडियो बनाने से, केवल और केवल वायरल करने से, केवल केवल चर्चा करने से, केवल केवल सूचना देने से आपकी जिम्मेदारी पूरी नहीं होती। क्योंकि हम अगर आधी आबादी को हक देने की बात करते हैं, अगर हम आगे आधी आबादी को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, अगर हम आधी आबादी को देश के विकास में कदम से कदम मिलाकर चलने की बात करते हैं, तो एक पुरुष होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी भी है कि हमारी देश की जो आधी आबादी है, यानी देश की जो स्त्री जाति है, जो महिलाएं हैं, उनका सम्मान भी हो और साथ ही सुरक्षा भी हो, और साथ ही साथ ऐसे कानून बनाए जाएं जिसमें इस तरह की व्यवस्था लागू ना हो। यहाँ पर जो जिस तरह से क्राइम रेट लगातार बढ़ता चला जाए, झारखंड सरकार भी इसके लिए दोषी है, क्योंकि झारखंड में तमाम तरह की चीज़ें हो रही हैं। वहाँ पर स्कूलों में छुट्टी भी हो जाती है। अभी काफ़ी समय पहले मुद्दा उठाया था मैंने कि वहाँ पर स्कूलों में छुट्टी भी हो जाती है, और वो छुट्टी किस दिन होती है ये भी सबको चर्चा का विषय रहा है। और हम अपने राजनीतिक मंसूबों में इस तरह बिजी हैं, इतने व्यस्त हैं कि हम देश, अपने प्रदेश की कानून व्यवस्था को भूल चुके हैं। हम बात तो करते हैं महिला सम्मान की, हम बात करते हैं महिला सुरक्षा की, हम बात करते हैं महिला अनुदान की, हम बात करते हैं महिलाओं को आगे बढ़ाने की, हम बात करते हैं हर नौकरी में महिलाओं को आगे रखने की, हम बात करते हैं महिलाओं के आरक्षण की। पर जब महिलाओं की सुरक्षा की बात आती है, जब महिलाओं के प्रति ऐसे दृष्टिकोण की बात आती है, तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को पीछे ले जाते हैं।
क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से जैसे मैं मर रही हूँ वैसी मौत उसे दी जाए, ये अंकिता का बयान नहीं है, ये मौत के पूर्व दिया हुआ डाइंग एविडेंस नहीं है, ये एक ऐसा दर्द है, इस दर्द को जो सुनेगा वो भी समझ सकेगा कि हाँ उस लड़की की क्या गलती थी, उस गलती का क्या अपराध था। और सबसे बड़ा अपराध तो जाँच अधिकारी का था, जो कहा जा रहा है कि इसको बचाने का प्रयास कर रहा था, नूर मुस्तफ़ा, जिसको हटा दिया गया। हालांकि जांच समिति के हवाले हो चुकी है और लगातार जो एजेंसी है वो लगातार इस पर चर्चा कर रही है और इसकी जांच कर रही है। पर झारखंड में जिस तरह से अपराध बढ़ा है, कोरोना के समय ज़रूर अपराध कम हुआ था क्योंकि कोरोना समय लॉकडाउन लगा हुआ था, लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे थे। पर जैसे ही कोरोना का 2020 के बाद जब तीसरी लहर खत्म हुई, उसके बाद से लगातार वहाँ पर हत्याएं होती रहीं। और स्थिति ये गई थी रोजाना दस हत्याएं तक हो रही थी, दुष्कर्म भी हो रहे थे। वही झारखंड जो आदिवासी क्षेत्र माना जाता है, वही झारखंड जो परंपराओं सभ्यताओं के लिए माना जाता है, वही झारखंड जिसके अधिकांश क्षेत्रों में लोग शिक्षित तक नहीं है, वही झारखंड जहाँ पर यहाँ पर सम्मान की बात की जाती है, पर उसी झारखंड में अब स्थिति ये बन गई है कि कानून का डर आम आदमी के दिमाग से निकल चुका है और ऐसे लोगों के खिलाफ अगर कड़ी कार्रवाई नहीं होती रही तो आने वाले समय में झारखंड ही नहीं देश के तमाम राज्यों में यही स्थिति होने वाली है। क्योंकि अगर जब तक आप कानून को कठिन नहीं बनाएंगे, कठोर नहीं बनाएंगे, जब तक आप व्यवस्थाओं को बेहतर नहीं करेंगे, जब तक आप उन जो भी घटना है उनकी पूरी तरह आक्रोश नहीं रहेगा, लोगों का खून नहीं खोलेगा, लोगों का एक दर्द महसूस नहीं होगा, तब तक ये चीज़ें घटनाएं हैं वो हमारे देश में चर्चा का विषय बनती रहेंगी। एक खबरनवीस होने के नाते मेरा तो ये दायित्व है कि इस तरह की घटना पर बात करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पर मैं न्याय संहिता नहीं हूँ कि मैं अंकिता के लिए कोई अलग व्यवस्था बना पाऊँ, कठोर कानून बना पाऊँ, ना संविधान हूँ और ना मैं हम कोई पार्टी है, ना हम नेता है, ना हम सत्ता में हैं, पर हमारा मानना यह है कि हम वो माध्यम है जिसके माध्यम से हम अंकिता के लिए देश के लोगों को एकजुट तो कर ही सकते हैं। अगर ये भूमिका भी हम नहीं निभा पाए तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं गलती हमारी भी कहलाएगी। अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं केवल केवल एक बात कहना चाहता हूं कि अगर हम चाहते हैं कि देश में आने वाले समय में अंकिता जैसी स्थिति ना बने, हम चाहते हैं देश में आधी आबादी को पूरा सम्मान मिले, हम चाहते हैं कि देश में बेटी बचाओ नहीं बल्कि बेटी को आगे बढ़ाओ, बेटी पढ़ाओ की बात बने। हमारे देश में अगर बेटी बचाओ का नारा लग रहा है तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं उसके जिम्मेदार भी कहीं ना कहीं हम हैं। इसलिए यहाँ पर बेटी बचाओ नहीं बल्कि बेटी को आगे बढ़ाओ और बेटी को सक्षम बनाओ जैसी बात होनी चाहिए, तभी हमारे विश्व गुरु बनने की संकल्पना है वो पूरी हो सकेगी। यहाँ पर हम अपने कार्यक्रम के माध्यम से उस अंकिता के लिए इंसाफ जरूर मांगेंगे, क्योंकि इस इस कार्यक्रम के माध्यम से हम एक ही बात कहना चाहते हैं कि अगर किसी की मनसा को पूरा न करना, किसी की इच्छा को पूरा न करना अपराध है, तो ऐसे अपराध हमारे देश में महिलाएं तो करती रहती हैं, क्योंकि उनकी इच्छा है कि उनका मन है और ये उनकी निजी ज़िंदगी है कि वो किसी की बात माने अथवा ना माने। पर ऐसे अपराध के लिए अगर कोई शाहरुख जैसा व्यक्ति उस महिला की हत्या कर देता है, उस महिला पर पेट्रोल डाल के आग लगा देता है, तो ऐसी खराब राक्षसी प्रवृत्ति वाला इंसान को एक, एक ही एक उपचार है, वो है दंड। और दंड भी ऐसा हो कि समाज में आगे जाके नज़ीर बने और जिससे आने वाले समय में किसी अंकिता का इस तरह का हाल ना हो। क्योंकि पाँच दिन के जिंदगी संघर्ष के बाद अंकिता की मौत एक बार स्पष्ट करती है कि हमारे देश में हम कानून की बात करते हैं, न्याय की बात करते हैं, पर कहीं ना कहीं हमारा खून भी उबलना चाहिए जब हमारे देश में अंकिता जैसे कांड होते हैं। और मानव जाति को भी इसके लिए थोड़ा सोचना पड़ेगा कि विचारधारा ऐसी लानी पड़ेगी, ऐसी व्यवस्था लानी पड़ेगी कि आने वाले समय में हमारे जो पुरुष समान, पुरुष प्रधान समाज है और जो पुरुष जाति है वो भी सोचें कि क्या किसी को ज़बरदस्ती हासिल किया जा सकता है, अगर वो हासिल नहीं होती है तो उसके खिलाफ क्या इस तरह की घटना का अंजाम देना जायज़ है। क्योंकि हम अगर बात करते हैं स्त्री सम्मान की, अगर हम बात करते हैं स्त्रियों को आगे बढ़ाने की, तो यहाँ की स्त्रियों की सुरक्षा की बात भी हमको करनी होगी। और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम देश की तमाम सरकारों से और केंद्र सरकार से यही उम्मीद करना चाहेंगे और साथ ही साथ न्याय संहिता से जरूर उम्मीद करना चाहेंगे कि आप ऐसे कठोर कानून बनाएं कि इन जैसे दरिंदों के खिलाफ ऐसी कार्रवाई हो कि नज़ीर बने और आने वाले समय में इस तरह के अंकिता का वाला केस फिर न दोहराया जा सके। तो आज की चर्चा में ही अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।